hello everyone, आज के इस वीडियो में हम लोग History के 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को जो है कंप्लीट करेंगे और ये वैसे क्वेश्चन हैं जो रिपीटेड है, बार बार जो है आपका CTET, super TET, UP TET, B TET किसी भी कॉम्पिटिटिव जो है एग्जाम में जो है ये क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, स्पेशली टीचिंग कॉम्पिटिशन एग्जाम में। तो हम लोग जो है आज के इस वीडियो में देखेंगे कि वो 20 क्वेश्चन जो हैं वो कौन-कौन से हैं और उसे जो है बनाएंगे भी साथ-साथ कि हम लोग जो है कितने क्वेश्चन को जो है हम लोग कंप्लीट करते हैं। तो आइए जो हम लोग आज का ये सीरीज जो है स्टार्ट करते हैं। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel learn history with Rekha में। और आप अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को subscribe जरूर करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और share जरूर करें। देखिए हमारा आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है आपका कि वास्को डी गामा भारत कब आया था। ये जो है हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि वास्को डी गामा जो है वो भारत कब आया था। ऑप्शन है यहाँ पे आपका 1491, 1456, 600 और 1498। तो यहाँ जो है आपका करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1498। 1498 में जो है वास्को डी गामा जो है वो इंडिया आया था और वो भी इंडिया में जो है कालीकट आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा जो है देखिए वो है क्या, क्वेश्चन नंबर 2। इसमें पूछा गया है कि कौन सा बंदरगाह काली मिर्च के निर्माण के लिए प्रसिद्ध था। निर्माण नहीं होगा, सॉरी, यहाँ निर्यात होगा, है ना। कौन सा बंदरगाह जो है काली मिर्च के निर्यात के लिए जो है आपका प्रसिद्ध था। तो यहाँ जो है आपका ऑप्शन दिया गया है भड़ौच, दूसरा है मसूलीपट्टनम, तीसरा है कालीकट और चौथा जो है आपका ऑप्शन नंबर डी वो है सूरत। तो यह इसका जो है करेक्ट आंसर जो है हो जाएगा वो option number C, Calicut is a correct answer, है ना। कालीकट जो है वो आपका काली मिर्च के जो है निर्यात के लिए जो है फेमस था, क्योंकि जो है वास्को डी गामा इंडिया आया था तो वो भी जो है फर्स्ट टाइम जो है आपका केरल से जो है कालीकट से जो है आपका जो है वो काली मिर्च को ही इंडिया से ले गया था। और सेकंड टाइम जब वो आया तो फिर जो है वो काली मिर्च का ट्रेड करने के व्यू से आया था, है ना। क्योंकि जो है स्टार्टिंग में जो वो काली मिर्च जो लेके जा रहा था तो वो उसे जो है इसके बारे में जो है उतनी इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि कितना ये जो है आपका यूज़फुल है। बट वहाँ पे डिमांड को बढ़ के बढ़ने के कारण जो है वास्को डी गामा वापस इंडिया आता है और इंडिया आकर के जो है फिर से जो है काली मिर्च का जो है ट्रेड करने के, के लिए जो है वो सोचता है। चलिए अब हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर 3। इसमें पूछा गया है कि बीजापुर के शासक से गोवा को छीनने वाला प्रथम यूरोपियन कौन था, है ना। बीजापुर के जो शासक थे उनसे गोवा छीनने वाला जो है प्रथम यूरोपियन जो है वो कौन था, इसके बारे में पूछा गया है। ऑप्शन दिया गया है आस्टिन, आपका है ऑप्शन बी है Vasco da Gama, option C है गेलेमी और ऑप्शन डी है अल्बुकर्क। तो इसका जो है आपका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो होगा option number D Albuquerque. Albuquerque जो है ये पुर्तगीज, पुर्तगीज, पुर्तगीज जो है ये आपका जो है वाइसराय था और इसने ही जो है बीजापुर के शासक से जो है गोवा को छीन लिया था। नेक्स्ट देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर 4 जो है ये क्या कहता है कि अंग्रेजी यात्री तुर्की तथा फारसी भाषा का विद्वान था, है ना। कौन सा जो है अंग्रेजी यात्री था जो तुर्की और फारसी ये दोनों लैंग्वेजों का जो है वो विद्वान था। ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे कैप्टन हॉकिंस, बी है आपका middle Milden Hall Halls, option C है आपका कैप्टन वेस्ट और ऑप्शन डी है सर थॉमस रॉय। तो इसका जो है करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आपका कैप्टन हॉकिंस जो है ये तुर्की और फारसी दोनों भाषा का जो है ये विद्वान था। ऑप्शन नंबर हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा जो है वो क्या है, भारत आने वाले प्रथम अंग्रेजी जहाज का क्या नाम था, है ना। इंडिया में जो पहला अंग्रेजी जहाज आया था उसका क्या नाम था, इसके बारे में पूछा गया है। ऑप्शन ये है हिंदुस्तान, दूसरा है आपका फ्लावर प्रथम, तीसरा है रेड ड्रैगन और फोर्थ जो है वो आपका है विक्टोरिया। तो इसका जो है आपका करेक्ट आंसर जो है वो होगा option number C, red dragon जो है अंग्रेज अंग्रेजी जहाज वो पहला जहाज था जो भारत में आया था, है ना। तो इसे जो है आप लोगों को याद रखना है कि रेड ड्रैगन जो है इंडिया में आने वाला प्रथम अंग्रेजी जहाज था। चलिए हम लोग अब जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा क्या कहता है, ये बोल रहा है कि वर्ष 1857 के विद्रोह में निम्न में से किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया था, है ना। 1857 का जो रिवॉल्ट हुआ था इसमें से सबसे पहले जो है कौन सा जो है व्यक्ति था जिसने जो है अपना बलिदान दिया था। ऑप्शन दिया गया है मंगल पांडे, ऑप्शन बी है तात्या टोपे, ऑप्शन सी है कुंवर सिंह और ऑप्शन डी है लियाकत अली खां। तो यहाँ जो है आपका जो है करेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका मंगल पांडे, है ना। मंगल पांडे जो है ये पहले जो है आपकी क्रांतिकारी थे जिन्होंने जो है आपका पहला बलिदान दिया था 1857 के रिवॉल्ट में। इसके बाद से ही जो है आपका जो है 1857 का रिवॉल्ट जो है धीरे धीरे जो है आपका स्प्रेड होता चला गया, है ना। इन्होंने जो है इनफील्ड राइफल को इस्तेमाल करने से जो है मना कर दिया था और दो ब्रिटिश अंग्रेज को जो है इसने ऑफिसर्स को जो इसने इन्होंने जो है मार दिया था। इसके दौरान जो है इन्हें जो है गिरफ्तार कर लिया गया था और इन्हें जो है आपकी फांसी दे दी गई थी एट अप्रैल को, है ना। एट अप्रैल को जो है इन्हें फांसी दे दी गई थी। नेक्स्ट देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वो सेवन, वो क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध था जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व को प्रारंभ किया था ना। इसमें से जो चार ऑप्शन जो दिए गए हैं इन चारों ऑप्शनों में से जो है कौन सा युद्ध था जो भारत में जो है ब्रिटिश प्रभुत्व बोल रहा है, ब्रिटिश प्रभु सॉरी एक सेकेंड, ब्रिटिश प्रभुत्व को जो है इंडिया में प्रारंभ किया था। ऑप्शन है आपका ए बक्सर की लड़ाई, दूसरा है प्लासी का युद्ध, तीसरा जो है आपका 1857 का रिवॉल्ट है और फोर्थ जो है वो आपका है मैसूर की लड़ाई। तो यहाँ जो है आपका करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्लासी का युद्ध, है ना। प्लासी के युद्ध के बाद से ही जो है इंडिया में जो है ब्रिटिश का प्रभुत्व जो है वो प्रारंभ हुआ था। उसके बाद जो है बैटल ऑफ बक्सर हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो क्या कह रहा है, इसमें पूछा जा रहा है आपका कि कर्नाटक का युद्ध किन किन के मध्य लड़ा गया था, है ना। कर्नाटक का युद्ध जो है किन किन के मध्य लड़ा गया था, मतलब किसके किसके बीच लड़ा गया था। ऑप्शन दिया गया है अंग्रेज एवं डच, ऑप्शन बी है आपका हैदर अली एवं मराठा, ऑप्शन सी है अंग्रेज एवं मराठा, ऑप्शन डी है अंग्रेज एवं फ्रांसीसी। यहाँ देखिए क्या है आपका, यहाँ बोला जा रहा है कि अंग्रेजों कर्नाटक का युद्ध जो है किनके किनके बीच लड़ा गया था। तो यहाँ जो है ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही होगा, ये जो है अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच जो है लड़ा गया था। नेक्स्ट देखिए हमारा जो है क्वेश्चन नंबर जो नाइन है, इसमें पूछा गया है कि जेम्स प्रथम का राजदूत जो 1655 में जहांगीर के दरबार में आया था वो कौन था। तो यहाँ है आपका फादर हैरास, बारबोस, हॉकिंस और सर थॉमस रॉय। तो इसका जो है करेक्ट आंसर जो है वो हो, इसमें भी आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, सर थॉमस रॉय जो है ये जहांगीर के दरबार में जो है आया था। नेक्स्ट देखिए हमारा जो है क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन कोलकाता का संस्थापक था, है ना। कोलकाता शहर का संस्थापक जो है कौन था। तो ऑप्शन दिया गया है चार्ल्स आयल, जॉ चार्नाक्स, फिर विलियम मॉरेंस और लॉर्ड डलहौजी। तो यहाँ जो है आपका करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा option number B, Job Charnock जो है ये कोलकाता के जो है फाउंडर थे, इन्होंने जो है कोलकाता शहर की स्थापना की थी। अब देखिए हमारा नेक्स्ट जो है क्वेश्चन नंबर इलेवन, ये कह रहा है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने मुंबई किससे लिया था, है ना। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो मुंबई किससे लिए थे, पुर्तगील से, डेनिश से, डच से, फ्रेंच से, फ्रांसीसी से। तो यहाँ जो है आपका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो होगा पुर्तगी, पुर्तगाली, है ना। पुर्तगाली से जो है आपका ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो मुंबई लेती है। और इसके लिए जो क्या था कि एक दहेज के रूप में, है ना, पुर्तगाली जो थे वो दहेज के रूप में जो है मुंबई जो है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को देते हैं, क्योंकि जो है आपका ईस्ट इंडिया कंपनी के राजा और पुर्तगाल की प्रिंसेस जो थी, इन दोनों की जो है आपका जो है शादी होता है और एज अ जो है डॉरी के रूप में जो है आपका मुंबई शहर जो है पुर्तगीज़ जो है आपका ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दे देते हैं। नेक्स्ट देखिए हमारा जो है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसमें पूछा गया है कि 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो था वो क्यों महत्वपूर्ण है, है ना, वो जो है क्यों महत्वपूर्ण है, वाई इज इम्पॉर्टेंट. तो यहाँ देखिए क्या बोल रहा है कि इस ऑप्शन ए बोल रहा है इसमें भारत विभाजन उल्लेखनीय है। दूसरा यहाँ ऑप्शन नंबर बी है कि इसके द्वारा भारत को स्वतंत्रता मिली थी। ऑप्शन नंबर सी है कि भारतीय संविधान का प्रमुख स्रोत है। ऑप्शन नंबर डी है कि अंग्रेजों द्वारा अंतिम कानून था। तो यहाँ जो है हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, भारत संविधान का जो है ये भारतीय संविधान का जो है प्रमुख स्रोत है, है ना। हमारे संविधान में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो है एटीन नाइनटीन थर्टी फाइव का जो एक एक्ट था, इससे बहुत सारी बातें जो है ली गई हैं। नेक्स्ट जो है वो हमारा देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है, इसमें पूछा गया है कि भारत का शासन ईस्ट इंडिया कंपनी से क्रोन को स्थानांतरित किया गया था ना। इंडिया में जो है ईस्ट इंडिया कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो स्टार्टिंग में क्यों आई थी? एज अ ट्रेड के व्यू से वो इंडिया में व्यापार करने आई थी, बट वो धीरे धीरे जो है इंडिया में शासन करने लगी थी। लेकिन ऐसा कौन सा एक्ट था जिस एक्ट एक्ट के द्वारा जो है आपका ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से जो है आपका भारत के शासन को जो है क्रोन, है ना, ब्रिटिश क्रोन के द्वारा के जो है स्थानांतरित कर दिया गया था ब्रिटिश क्रोन को। तो यहाँ जो है ऑप्शन दिया गया है 1853 चार्टर एक्ट, 1858 चार्टर एक्ट होगा, यहाँ भी है आपका ऑप्शन सी 1833 चार्टर एक्ट और यहाँ है ऑप्शन डी 1861 चार्टर एक्ट। तो यहाँ जो है आपका ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर बी सही होगा कि ऑप्शन नंबर बी 1858 के चार्टर एक्ट 1858 में जो है विक्टोरिया जो है वो एक प्रोक्लेमेशन, एक घोषणा जो है वो जो है निकालती है इंडिया के नाम पे और उसमें जो है बहुत सारे चीज़ों को जो है वो मेंशन करती है और उसी समय जो है ये चार्टर एक्ट भी जो है आपका 1858 का एक्ट आता है और इसमें जो है ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से जो है आपका भारत का शासन जो है वो क्रोन के हाथों में जो है वो दे दिया जाता है। मतलब अब ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में जो है वो अब जो है वो भारत का शासन नहीं होगा, अब किसके हाथ में होगा? तो ब्रिटिश क्रोन के हाथ में होगा। तो ब्रिटिश क्रोन के हाथ में जाने के बाद से ही जो है इंडिया में जो गवर्नर का जो पोस्ट होता था उसे जो है अब वायसराय का नाम जो है वो दे दिया गया था। नेक्स्ट देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, इसमें बोला गया है कि प्लासी के युद्ध का मैदान कहाँ स्थित है? प्लासी का जो युद्ध हुआ था वो कहाँ है? ऑप्शन है आपका बिहार, उड़ीसा, बंगाल और उत्तर प्रदेश। तो यहाँ जो है आपका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, बंगाल जो है, बंगाल में जो है आपका जो है प्लासी का मैदान जो है वो है। नेक्स्ट देखिए वो हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, ये पूछ रहा है आपका कि बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था? बक्सर का जब युद्ध हुआ था तो उस समय दिल्ली का जो है शासक कौन था? दिल्ली में जो समय मुगल एम्पायर थी तो उसका शासक कौन था? ऑप्शन दिया गया है बहादुर शाह जफर, फर्रुख सियार, शाह आलम टू और मोहम्मद शाह। तो यहाँ जो है करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा option number C, Shah Alam two जो है वो आपका उस समय दिल्ली का शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर हमारा जो सिक्सटीन है, ये पूछ रहा है कि बंगाल के किस नवाब ने यूरोपियों को की तुलना मधुमक्खी से की थी, है ना। बंगाल का कौन शासक था जिसने यूरोपियों की तुलना जो है एक मधुमक्खी से की थी? तो इसमें ऑप्शन है मीर जाफर, अलीवर्दी खां, सिराजुद्दौला और मुर्शिद कुली खां। तो यहाँ जो है आपका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो होगा option number B, Alivardi Khan जो है इसने जो है यूरोपीय की तुलना जो है एक मधुमक्खी से की थी और इसने कहा था कि यूरोपीय वो हैं कि मधुमक्खी हैं, इन्हें अगर ना छेड़ा जाए तो ये मध देंगे और अगर इन्हें छेड़ दिया जाए तो ये जो हमें काट के लहू लुहान कर देंगे, है ना। तो इसलिए जो इन्होंने जो है अलीवर्दी खान जो है इन, इसने जो है यूरोपीय की तुलना जो है एक मधुमक्खी से की थी। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। इसमें पूछ रहा है कि मीर कासिम अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से स्थानांतरित जो है कर कहाँ ले गया था?
यहाँ पे जो है होगा स्थानांतरित स्थानांतरित करके जो है वो कहाँ ले गया था? तो ऑप्शन है यहाँ पे जो है पटना, मुंगेर, उड़ीसा और मुजफ्फरपुर। तो यहाँ जो है आपका करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मुंगेर ले गया था, है ना। आपका मुर्शिद कुली खां जो था ये जो है आपका सॉरी मुर्शिद कुली खां नहीं, मीर कासिम जो है ये जो ये जो है आपका मुर्शिदाबाद से जो है अपनी राजधानी को जो है स्थानांतरित करके जो है आपका ये मुंगेर ले जाता है, ऑप्शन नंबर बी। मुंगेर जो है वो किस लिए फेमस है? तो आपका जो है मुंगेर जो है वो बंदूक के लिए भी फेमस है, ये जो है बिहार में है। नेक्स्ट देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर 18 जो है ये है कि प्लासी के युद्ध के पश्चात बंगाल का नवाब किसे बनाया गया है ना। प्लासी का जो युद्ध हुआ था उसके बाद जो है बंगाल का नवाब जो है किसे बनाया गया था? ऑप्शन नंबर जो है ऑप्शन दिया गया है यहाँ ए मीर जाफर, मीर काशी, मीरन और जगत सेठ। तो यहाँ जो है आपका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो होगा option number A Mir Jafar को जो है आपका प्लासी के युद्ध के बाद जो है इसे जो है नवाब बनाया गया था, जिसे पपेट नवाब भी कहते हैं, कठपुतली शासक, है ना। नेक्स्ट जो है हमारा देखिए क्वेश्चन नंबर 19 है, इसमें पूछा गया है कि बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया। बक्सर का युद्ध जब हुआ था तो उसमें जो है अंग्रेजों अंग्रेजों की सेना की तरफ से जो है कौन नेतृत्व कर रहा था, दैट मीन्स कि कौन लीड कर रहा था। तो यहाँ जो है ऑप्शन है वो है आपका हेक्टर मुनरो, ऑप्शन बी है रॉबर्ट क्लाइव, ऑप्शन सी है वॉरेन हास्टिंग और ऑप्शन डी है लॉर्ड विलियम। तो यहाँ जो आपका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा। हेक्टर मुनरो जो है इसने जो है बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना की तरफ से जो है नेतृत्व किया था, लीड किया था। बैटल ऑफ प्लासी में जो है कौन किया था? तो रॉबर्ट क्लाइव, है ना। ये दोनों में जो है यही डिफरेंस है कि रॉबर्ट क्लाइव जो है बैटल ऑफ प्लासी में और बैटल ऑफ बक्सर में जो है हेक्टर मुनरो जो है वो लीड किए थे। अब हम लोग देखेंगे जो हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, और इसमें जो है क्या पूछा गया है कि किस संधि के परिणाम स्वरूप बंगाल में द्वैत शासन लागू हुआ था। डुअल गवर्नमेंट जो है आपका डुअल गवर्नमेंट सिस्टम जो है बंगाल में किस संधि, किस ट्रीटी के बाद जो है लागू हुआ था। ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे, ए है आपका अमृतसर की संधि, ऑप्शन बी है इलाहाबाद की संधि, ऑप्शन सी है हुगली की संधि और ऑप्शन डी है मैसूर की संधि। तो यहाँ जो है आपका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, इलाहाबाद की संधि के बाद जो है आपका बंगाल में जो है आपका द्वैत शासन जो है आपका लागू किया गया था। अब इलाहाबाद की संधि जो है वो कब हुई थी? तो इलाहाबाद की संधि जो है वो 1765 में हुई थी, बैटल ऑफ बक्सर के बाद। और उसके बाद जो है बंगाल में जो है द्वैत शासन, डुअल गवर्नमेंट जो है वो लागू हुआ था। तो ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताएं कि आपको जो है ये क्वेश्चन जो है आपके लिए यूज़फुल कितना रहा। चलिए हम लोग अब मिलते हैं बहुत ही जल्द अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.